Hello everyone, welcome back to Organise Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो शिक्षा निदेशालय दिल्ली सरकार की तरफ से दिनांक 15 सितंबर 2021 के लिए कार्यपत्रिका क्रम संख्या 70 कक्षा केजी के लिए कार्यपत्रिका है। यहाँ विद्यार्थी अपना नाम लिखेंगे और यहाँ शिक्षक या शिक्षिका का नाम लिखेंगे। नमस्ते बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। तो आज हम पढ़ेंगे एयर ट्रांसपोर्ट के बारे में, यानी कि हवाई यातायात। अंगद की मम्मी ने उसे बताया कि जैसे लैंड और वाटर ट्रांसपोर्ट से हम एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं, वैसे ही एयर ट्रांसपोर्ट से दूर की यात्रा को कम समय में पूरा कर सकते हैं। तो जैसे लैंड और वाटर ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करके हम एक जगह से दूसरी जगह पे जा सकते हैं, ठीक वैसे ही हम एयर ट्रांसपोर्ट की मदद से दूर की यात्रा को कम समय में पूरा कर सकते हैं। तब अंगद ने हवा में उड़ने वाले और भी वाहनों के बारे में पूछा। तो फिर अंगद ने पूछा कि और कौन-कौन से वाहन हैं जिन जो हवा में उड़ते हैं। फिर माँ ने उसे एयर ट्रांसपोर्ट के बारे में बताना शुरू किया। तो माँ ने क्या किया, उन एयर ट्रांसपोर्ट के बारे में उसको बताना शुरू किया। तो आइए हम भी अंगद के साथ एयर ट्रांसपोर्ट के बारे में जानते हैं। तो एयर ट्रांसपोर्ट के बारे में जानते हैं। तो देखो ये हमारे पास कुछ पिक्चर्स दी हुई हैं। पहली ये पिक्चर ये किस चीज़ की है? एरोप्लेन यानी कि हवाई जहाज़। ये क्या है? हेलीकॉप्टर। ये क्या है? हॉट एयर बलून, गर्म हवा का गुब्बारा। ये क्या है? जेट प्लेन यानी कि जेट विमान। और ये क्या है? रॉकेट। तो ये सारी चीज़ें क्या है? हवा में उड़ती हैं। ठीक है। अब आप बच्चों, क्या आपको पता है कि कौन सा वाहन गुब्बारे जैसा दिखता है? तो ये जो हमने ये वाहनों की पिक्चर्स देखी, इनमें से अब कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो पहला क्वेश्चन जो पूछा कि कौन सा वाहन है जो गुब्बारे जैसा दिखता है, तो हमें कौन सा दिख रहा है? हॉट एयर बलून या फिर गर्म हवा का हवा का गुब्बारा। ये कैसा दिखता है? गुब्बारे के जैसा दिखता है ना। इसके बाद दूसरा प्रश्न क्या पूछा है हमसे, कौन से वाहन के ऊपर पंखा होता है? तो देखो कौन से वाहन के ऊपर है पंखा? हेलीकॉप्टर। तो हम क्या लिखेंगे इसका आंसर? हेलीकॉप्टर। ठीक है। तीसरा क्या पूछा है, कौन से वाहन का उपयोग ज़्यादा यात्रियों को बैठाने के लिए होता है? तो देखो कौन से वाहन में ज़्यादा यात्री बैठते हैं? एरोप्लेन में। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? हवाई जहाज़। तो थर्ड वाले का जो उत्तर है सही वो क्या हो जाएगा? हवाई जहाज़।
उसके बाद चौथा प्रश्न क्या है, अगर आपको चांद पर जाने का मौका मिले तो आप किस वाहन से जाएंगे? तो कौन सा वाहन जाता है चांद पर? रॉकेट। तो इसको हम लिखेंगे रॉकेट। ठीक है, अब देखते हैं आगे के प्रश्न। चलिए इस चित्र में यातायात के उन साधनों पर गोला लगाइए जो हवा में उड़ते हैं। तो कौन कौन से हवा में उड़ते हैं? ये पहला तो एरोप्लेन है, तो ये हवा में उड़ता है तो इस पर हमने गोला लगाया। साइकिल नहीं उड़ती तो इस पर नहीं लगाएंगे। फिर ये हॉट एयर बलून था तो इस पर भी गोला लगाएंगे। ये नाव है, ये नहीं उड़ती है। ये कार भी नहीं उड़ती है और ये रॉकेट उड़ता है हवा में, तो इस पर हमने गोला लगा दिया। ठीक है, अब आइए अब घर के किसी सदस्य की सहायता से कागज़ या अखबार का हवाई जहाज़ बनाकर उसे उड़ाने की कोशिश कीजिए। तो आप क्या करेंगे, घर के किसी भी सदस्य की सहायता लेंगे और कागज़ या अखबार से हवाई जहाज जहाज़ बनाने की कोशिश करेंगे और उसे उड़ाएंगे। देखिए मैंने ऐसे बनाया, तो जैसे ये इसमें बनाकर दिखाया गया है कागज़ से हवाई जहाज़। ठीक है, तो अभिभावकों के लिए एक सुझाव रहेगा कि एयर ट्रांसपोर्ट के बारे में बच्चे के साथ चर्चा कीजिए कि आप एयर ट्रांसपोर्ट के बारे में और भी अगर आप कुछ बताना चाहते हैं तो वो आप बच्चे को बता सकते हैं। और इसके साथ साथ कोरोना से बचने के लिए जो मैसेज रहेगा, keep maintaining physical distance of six feet और टू यार्ड्स, छः फीट या दो गज़ की शारीरिक दूरी बनाकर रखनी है। आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।